नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9NEWS। स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास प्रोग्राम में। प्रोग्राम की शुरुआत उत्तर प्रदेश से। कौन होगा उत्तर प्रदेश का किंग और किसके हाथ में आएगी उत्तर प्रदेश की कमान, ये जनता के मन में सवाल है, राजनीतिक पार्टियों के मन में सवाल है और राजनीतिक पार्टी के नेता अभी से दांव पेच का इस्तेमाल करना शुरू कर चुके हैं। हालांकि अगर बात करें तो कांग्रेस पार्टी कहां खड़ी है और कांग्रेस को क्या वाकई उत्तर प्रदेश के विधानसभा चुनाव में कुछ सीटें मिल भी रही हैं या अच्छा रिस्पांस मिल रहा है, इस पर तमाम जानकारियां हमारे पास है। आज हम बात करेंगे उत्तर प्रदेश के माहौल की, उत्तर प्रदेश की जनता की और कांग्रेस पार्टी की कि कांग्रेस पार्टी ने कितना उत्तर प्रदेश में प्रचार प्रसार किया, priyanka gandhi की मेहनत उत्तर प्रदेश में कितनी रंग ला रही है और कितना बदलाव priyanka gandhi ने किया है। उत्तर प्रदेश में बत्तीस तैंतीस साल बाद अपनी खोई हुई सियासी जमीन को तलाश करने का काम priyanka gandhi ने किया और priyanka gandhi ने बत्तीस तैंतीस साल बाद खोई हुई जमीन को जिस तरह से तलाशा है, हम ये देख रहे हैं कि priyanka gandhi की मेहनत रंग लाई है। हालांकि इन सब के बीच अगर बात कर लेते हैं तो priyanka gandhi ने अपने घोषणा पत्र में कई मुद्दों को उठाने का काम किया। कांग्रेस पार्टी महासचिव priyanka gandhi ने अपने घोषणा पत्र में जिन मुद्दों को उठाने का काम किया है, ये ऐसे मुद्दे हैं जो इस बार प्रभाव डाल रहे हैं, ये ऐसे मुद्दे हैं जो इस बार बहुत बड़े हद तक बदलाव करते नजर आ रहे हैं, क्योंकि हम ये मान रहे हैं कि priyanka gandhi ने इस बार रोजगार की बात की, priyanka gandhi ने इस बार विकास की बात की, इस बार महिलाओं की बात की, विकास की बात की और तमाम ऐसे मुद्दे हैं जो priyanka gandhi ने उठाकर ये बताया कि हम जनता के साथ खड़े हैं। कांग्रेस पार्टी जिसने धर्म और जाति की राजनीति को अलग रखा और वहीं दूसरी तरफ सत्ता पक्ष जो धर्म और जाति की राजनीति में उलझी रही, धर्म और जाति के नाम पर उन्होंने ना जाने कैसे कैसे कार्ड खेले और जनता को अपनी तरफ करने का काम किया, लेकिन अब उनकी तमाम कोशिशें बेकार साबित होती नजर आ रही है। ये माना जा रहा है कि आज किस तरह से बहुत बड़े हद तक बदलाव हो रहा है, ये माना जा रहा है कि किस तरह से आज बहुत बड़े हद तक परिस्थितियां बदल रही हैं। जाहिर सी बात है परिस्थितियां बदलनी भी चाहिए, क्योंकि बदलाव समय-समय पर होता है तो ये अच्छा लगा रहता है, अच्छा बना रहता है। जो बदलाव हो रहे हैं इसका मतलब है कि इस बार जनता कांग्रेस पार्टी के साथ खड़ी है। लेकिन उत्तर प्रदेश में कांग्रेस पार्टी कहाँ है और कितनी सीटें इस बार ला रही है, ये जानने वाली बात है। उत्तर प्रदेश में इस बार कांग्रेस पार्टी सौ से ज्यादा सीटें ला रही है, ऐसा कांग्रेस पार्टी के नेताओं का कहना है, ऐसा पार्टी के तमाम नेता बात करते नजर आ रहे हैं। तो हम ये देख रहे हैं कि तमाम पार्टी के नेता आज इस तरह की बात कर रहे हैं उत्तर प्रदेश में कांग्रेस पार्टी शानदार तरीके से जीत हासिल करेगी। उत्तर प्रदेश में अगर अच्छी खासी सीटें कांग्रेस पार्टी लेकर आती है तो प्रियंका गांधी के मुख्यमंत्री बनने का सपना पूरा होता नजर आएगा। प्रियंका गांधी जो ये सपना देख रही हैं कि वो मुख्यमंत्री बने, प्रियंका गांधी जो ये सपना देख रही हैं उत्तर प्रदेश की कमान को वो संभाले, बहुत बड़े हद तक आज हम देख रहे हैं कि प्रियंका गांधी चाहती हैं कि उत्तर प्रदेश में बदलाव हो। और जाहिर सी बात है प्रियंका गांधी आज जिस तरह जनता की बात कर रही हैं, जाहिर सी बात है प्रियंका गांधी आज जिस तरह विकास की बात कर रही हैं, तो बदलाव तो होना लाजमी सा है। कौन बनेगा उत्तर प्रदेश में अगला मुख्यमंत्री, ये जनता के मन में सवाल है। लेकिन आज हम अपने दर्शकों को बता दें कि प्रियंका गांधी के मुख्यमंत्री बनने के चांस ज्यादा दिखाई दे रहे हैं, क्योंकि प्रियंका गांधी ने ज्यादातर जो काम है वो मुद्दों पर किया है। प्रियंका गांधी ने मुद्दों पर काम करके ये बताया कि आज किस तरह से जनता उनके साथ खड़ी है। प्रियंका गांधी ने जनता के साथ खड़े होकर तस्वीर को बदलने का काम किया। हालांकि ये माना जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में प्रियंका गांधी के मुख्यमंत्री बनने को लेकर जनता इस वक्त खुशी है, खुश दिखती नजर आ रही है, क्योंकि हमारे जो सहयोगी हैं वो जब ग्राउंड रिपोर्ट पर उतरते हैं, जब उन्होंने ग्राउंड रिपोर्ट से खबरों को कवर किया और जब वो ग्राउंड रिपोर्ट करने पहुंचे, उन्होंने प्रियंका गांधी को लेकर जिक्र किया, तो उत्तर प्रदेश की जनता ये कह रही थी कि प्रियंका गांधी अगर मुख्यमंत्री बनती हैं तो बहुत ज्यादा खुशी उनकी होगी। उन्होंने तो ये तक कहा कि अगर कांग्रेस पार्टी इस बात का ऐलान करती है कि प्रियंका गांधी मुख्यमंत्री चेहरा होंगी तो 90% जनता उनके साथ खड़ी रहेगी। तो प्रियंका गांधी पहली पसंद है मुख्यमंत्री के तौर पर, अखिलेश यादव दूसरी पसंद पे हैं, ती, तीसरे नंबर पर आते हैं योगी आदित्यनाथ। तो उत्तर प्रदेश की जनता प्रियंका गांधी के आने से खुश है। हालांकि ये भी माना जा रहा है कि बीते कुछ समय पहले प्रियंका गांधी ने इस तरह की बात कही थी कि उत्तर प्रदेश में उनके अलावा कोई और है जो मुख्यमंत्री का चेहरा नजर आ रहा है, तो प्रियंका गांधी सीएम रेस में आगे निकल चुकी हैं, मुख्यमंत्री दौड़ में आगे निकल चुकी है। और बीजेपी के तमाम बड़े नेता आज खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे वाला काम कर रहे हैं। बीजेपी के ये तमाम बड़े नेता खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे वाला, जिस तरह से इनका हिसाब किताब दिखता नजर आ रहा है। और वहीं समाजवादी पार्टी जो वो भी मुंगेरी लाल के सपने देख रही है, शायद इनके सपने पूरे ना हो पाए, क्योंकि जनता ने इस बार बढ़ चढ़कर कांग्रेस पार्टी का सहयोग किया है, जनता ने इस बार बढ़ चढ़कर कांग्रेस पार्टी को सपोर्ट किया है, समर्थन किया, और जनता जिस तरह कांग्रेस पार्टी को समर्थन कर रही है, पार्टी को जिस तरह सहयोग दे रही है, तो ये माना जा रहा है कि वाकई इस बार उत्तर प्रदेश में कांग्रेस पार्टी बदलाव कर सकती है। माना जा रहा है कि उत्तर प्रदेश में इस बार विकास होता हो सकता है। तो जाहिर सी बात है कांग्रेस पार्टी ये देख रही है, कांग्रेस पार्टी ये समझ रही है कि किस तरह आज बदलाव होना चाहिए। अगर पांच राज्यों के विधानसभा चुनाव में से चार राज्यों में भी कांग्रेस अच्छी खासी जीत हासिल कर ले जाती है तो इसका पूरा श्रेय कांग्रेस पार्टी के नेताओं को दिया जाएगा, पार्टी महासचिव प्रियंका गांधी को दिया जाएगा। जो प्रियंका गांधी उत्तर प्रदेश में तमाम नारे देती रही हैं, वही नारा उनका उत्तराखंड में भी था, गोवा में, मणिपुर में, पंजाब में रहा। और प्रियंका गांधी ने यहाँ पर मुद्दों को उठाने का काम किया। प्रियंका गांधी ने उत्तर प्रदेश के अलावा उत्तराखंड हो, पंजाब हो, गोवा हो, मणिपुर हो, यहाँ पर भी विकास की बात की, महिला सुरक्षा की बात की, यहाँ पर भी इन्होंने रोजगार की बात की, युवाओं की बात की। तो आज ये माना जा रहा है कि priyanka gandhi जिस तरह मुद्दों की बात कर रही हैं, आज priyanka gandhi जिस तरह मुद्दों पर काम कर रही हैं, तो जाहिर सी बात है बदलाव हो रहा है, जाहिर सी बात है तस्वीर बदल रही है। और priyanka gandhi के आने से वक्त तो बदल रहा है, priyanka gandhi के आने से माहौल तो बदला है और priyanka gandhi ने अकेले चुनावी मैदान में रहकर तमाम राजनीतिक पार्टी के नेताओं के छक्के छुड़ा दिए। हालांकि अखिलेश यादव भी कम नहीं है, अखिलेश यादव ने भी कई बड़ी रैलियां की हैं। आरएलडी प्रमुख जयंत चौधरी के साथ मिलकर उन्होंने ताबड़तोड़ तरीके से जिस तरह रैली की, समझिए कि किस तरह से बदलाव होता नजर आया। तो जाहिर सी बात है कि priyanka gandhi, अखिलेश यादव, जयंत चौधरी, ओम प्रकाश राजभर हों या फिर और तमाम बड़े नेता, स्वामी प्रसाद मौर्य की बात कर लेते हैं जो भाजपा छोड़कर समाजवादी पार्टी में आए, उनकी रैलियां हुई हैं। तो तमाम बड़े दिग्गज नेताओं ने रैलियां की और ये रैलियां बता रही हैं कि बीजेपी को इस बार उत्तर प्रदेश में तो झटका लग ही रहा है और अन्य राज्यों में भी झटका लगता नजर आ रहा है, क्योंकि जनता ने यहां पर बीजेपी को नकार दिया है और जनता ये समझ गई है कि ये बीजेपी हिंदू और मुस्लिम की राजनीति करने वाली है, जाति और धर्म के नाम पर राजनीति करने वाली है और जाति और धर्म के नाम पर राजनीति करने वाली आज इस राजनीतिक पार्टी की दुकान बंद हो रही है। आज जनता इनकी दुकानों को बंद कर रही है और वाकई ये देखा जा रहा है कि जनता अब होशियार हो, हो चुकी है, समझदार हो चुकी है और जिस तरह से समझदारी से काम कर रही है, मतलब बदलाव हो रहा है और विपक्ष को फायदा मिल रहा है। चलिए आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।